नमस्कार, NAGPUR HULCHAL में आपका स्वागत है। तो अब नजरें डालते हैं NAGPUR के विविध हलचल पर।
कोरोना के बाद अचानक गरीब एवं छोटे परिवारों के ऊपर अलग रूप से राज्य सरकार का कहर बढ़ता ही जा रहा है। इस बार गुंठेवारी शुल्क में तीन गुना वृद्धि का जीआर सरकार ने अचानक से निकाला, जिसके चलते गरीब एवं छोटे परिवारों में गुस्सा भड़क गया। इस वृद्धि के खिलाफ नागरिकों ने सरकार का पुतला फूंका। भाजपा ने शहर में NIT के चारों जोन का घेराव किया। पूर्व NAGPUR के लता मंगेशकर बगीचे के पास हजारों नागरिकों एवं भाजपा पदाधिकारियों ने विधायक कृष्णा खोपड़े, विकास कुंभारे, संजय अवचट के नेतृत्व में धरना दिया तथा NIT सभापति को शुल्क वापस लेने का निवेदन दिया। इस अवसर पर नागरिकों ने भाजपा युवा मोर्चे के कार्यकर्ताओं के साथ गुस्से का इजहार करते हुए राज्य सरकार के खिलाफ नारे लगाते हुए राज्य सरकार का पुतला फूंका। इस घेराव में बाल्या बोरकर, राम अंबुलकर, जेपी शर्मा, सेतराम सेलोकर, उपमहापौर मनीषा धावड़े, मनीषा कोठे, बाल्या रारोकर, राजकुमार सेलोकर, मनीषा अतकरे, मेघराज मैनानी के अलावा नगर सेवक, पदाधिकारी, कार्यकर्ता उपस्थित थे। पश्चिम NAGPUR के अंबाझरी रोड स्थित NIT कार्यालय का घेराव कर निवेदन दिया गया। इस अवसर पर शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके, महापौर दयाशंकर तिवारी आदि उपस्थित थे। गोवा स्थित हरमल पंचरकोशी शिक्षण मंडल द्वारा आयोजित कार्यक्रम में हिमाचल प्रदेश के गवर्नर राजेंद्र अर्लेकर द्वारा डॉक्टर विंकी रघुवानी को सम्मानित किया गया। इस मौके पर गोवा के मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाइक व गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पारसेकर उपस्थित थे। कार्यक्रम के दौरान डॉक्टर विंकी रघुवानी का परिचय देते हुए डॉक्टर राज वकील सिद्दीकी ने बताया कि वे पिछले 20 वर्षों से चिकित्सा संबंधित व सामाजिक कार्य कर रहे हैं। उन्होंने ऐसा सेंटर स्थापित किया है जहां पर थैलेसेमिया व सिकल सेल के रोगियों की वे निःशुल्क सेवा कर रहे हैं। Doctor Winky Raghwani thalassemia society of central India के अध्यक्ष, थैलेसीमिया व सिकल सेल सेंटर के संचालक हैं। वे महाराष्ट्र मेडिकल काउंसिल के उपाध्यक्ष, स्टेट ब्लड ट्रांसफ्यूजन काउंसिल व फार्मेसी काउंसिल के सदस्य भी हैं। साथ ही साथ वे शैक्षणिक क्षेत्र में भी अपना योगदान दे रहे हैं। वे सिंधी हिंदी विद्या समिति के चेयरमैन हैं। उन्होंने थैलेसीमिया रोगियों को विकलांगता प्रमाण पत्र प्राप्त करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। थैलेसीमिया मेजर डिजीज के निदान वाले बच्चों को नियमित रक्त की आवश्यकता होती है। वह नियमित रक्तदान शिविर आयोजित करके अपने केंद्र में थैलेसीमिया मेजर और सिकल सेल रोग वाले बच्चों को मुफ्त रक्त व इलाज के लिए आवश्यक दवा मुफ्त देकर सेवा करते हैं।
मंडल रेल प्रबंधक रुचा खरे मध्य रेल NAGPUR मंडल के नेतृत्व में एक अभिनव तरीके से मंडल कार्यालय परिसर में मंडल रेलवे अस्पताल के लिए फलों का रस, नाश्ता और फोटोकॉपियर केंद्र के प्रावधान के लिए तीन साल के लिए खुली निविदा के माध्यम से एक अनुबंध प्रदान किया। मंडल रेल प्रबंधक कार्यालय परिसर मध्य रेल में स्थित मंडल रेलवे अस्पताल दैनिक आधार पर हजारों रेलवे सेवारत और सेवानिवृत्त रेलवे कर्मचारियों की स्वास्थ्य संबंधी जरूरतों को पूरा करता है। मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल को अक्सर अपने आने वाले मरीजों के लिए विभिन्न रेफरल मामलों के लिए रेलवे मेडिकल कार्ड और आधार कार्ड की फोटो प्रतियों की आवश्यकता होती है। इसके अलावा अस्पताल परिसर के माध्यम से रोगी के परिचारकों के लिए एक छात्रावास की सुविधा है, लेकिन परिसर के अंदर किसी भी उपयुक्त भोजनालय की अनुपलब्धता की वजह से अक्सर रोगियों को फोटोकॉपी, रोगी के लिए फलों के रस और चाय और नाश्ते के लिए मोहन नगर के पास के बाजार में जाने के लिए मजबूर होना पड़ता है। खनिज संरक्षण एवं विकास नियम के प्रावधानों के तहत सभी खनि पट्टाधारियों द्वारा विगत चार वर्षों से प्रतिवर्ष अपनी खदानों का ऑनलाइन स्टार रेटिंग टेम्पलेट भरकर जमा किया जाता है। भारत सरकार खान मंत्रालय के अधिकारियों द्वारा प्रतिवर्ष निरीक्षण करके मूल्यांकन कर खदान की रेटिंग प्रदान की जाती है। सर्वश्रेष्ठ खदानों को पाँच स्टार रेटिंग प्रदान की जाती है। Messrs Jaiswal Nico industries limited की धोबी टोला आयरन और खदान को भी भारत सरकार खान मंत्रालय द्वारा विगत दो वर्ष 2018 एवं 19 एवं 2019 एवं 20 में लगातार पाँच स्टार रेटिंग प्रदान कर सर्वश्रेष्ठ मानवीयकृत खदान घोषित किया है। भारत सरकार खान मंत्रालय द्वारा 23 नवंबर 2021 को नई दिल्ली में खान एवं खनिज के पाँचवें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें खान मंत्री प्रहलाद जोशी की अध्यक्षता में देश की सर्वश्रेष्ठ खदानों को पुरस्कृत कर सम्मानित किया गया, जिसमें Messrs Jaiswal Nico industries limited की धोबी टोला खदान को भी पुरस्कृत किया गया। कंपनी के संयुक्त निदेशक रमेश जायसवाल एवं खदान के एजेंट नितिन वाट द्वारा खान मंत्री के हाथों पुरस्कार प्राप्त किया। पुरस्कार प्राप्त करने पर प्रसन्नता व्यक्त करते हुए संयुक्त प्रबंध निदेशक रमेश जायसवाल ने कहा कि ये हमारे सिद्धांतों और मूल्यों में निहित है। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur एवं आईपीएएफए के संयुक्त तत्वावधान में रविवार 28 नवंबर को शाम 6 बजे साइंटिफिक सभागृह लक्ष्मी नगर Nagpur में इंटरनेशनल परफॉर्मिंग आर्ट फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। केंद्र द्वारा कोविड 19 महामारी के बाद इस प्रकार का आयोजन कलाकारों को सहायता देने के उद्देश्य से किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में प्रथम प्रस्तुति मध्य प्रदेश की सुप्रसिद्ध नृत्यांगना डॉक्टर खुशबू पांचाल द्वारा कथक नृत्य की दी जाएगी। डॉक्टर खुशबू पांचाल बनारस एवं कुदाऊ सिंह घराना की प्रतिष्ठित भारतीय शास्त्रीय कथक कलाकार है। इन्होंने कई समारोह एवं कार्यक्रमों में अपनी प्रस्तुतियाँ दी है। वे कोरियोग्राफर एवं नृत्याराधना संगीत एवं कला कॉलेज की केंद्र प्रमुख है। कार्यक्रम की द्वितीय प्रस्तुति प्रसिद्ध गायक प्रसन्ना जोशी एवं समूह द्वारा गजल गायन की दी जाएगी। Prasanna Joshi all India radio के अ श्रेणी के कलाकार हैं। इन्होंने गजल की 800 से अधिक प्रस्तुतियां दी है। कार्यक्रम की तृतीय एवं अंतिम प्रस्तुति सुप्रसिद्ध कलाकार एवं कोरियोग्राफर माटखोलकर एवं समूह द्वारा भरतनाट्यम की दी जाएगी। उन्होंने भरतनाट्यम की प्रारंभिक शिक्षा गुरु बृहदा रामकृष्णन से प्राप्त की है, जो कि वुजुवुर रमैया पिल्लई की शिष्य है।
भारतीय मजदूर संघ केंद्रीय समिति द्वारा आशीष मूर्ति की नियुक्ति अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन बोर्ड के लिए की गई है। मूर्ति अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन बोर्ड आईएलओ में कोयला उद्योग का प्रतिनिधित्व करेंगे। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा एवं मैकेनिकल इंजीनियरिंग में डिग्री प्राप्त करने के उपरांत मूर्ति ने वर्ष 2003 में वेकोली में चंद्रपुर क्षेत्र से करियर की शुरुआत की एवं वर्तमान में वेकोली मुख्यालय Nagpur में कार्यरत है। सामाजिक क्षेत्र में तत्पर रहने वाले आशीष मूर्ति ने संघ की शाखा से अपने सामाजिक कार्य के जीवन की शुरुआत की। उन्होंने अनेक वर्ष भारतीय कोयला खदान मजदूर संघ में कार्यकर्ता के रूप में उत्तम कार्य किया और उनकी कार्यशैली को देखते हुए भारतीय कोयला खदान मजदूर संघ ने उन्हें वर्ष 2017 में वेकोली मुख्यालय शाखा के संयुक्त महामंत्री पद पर नियुक्त किया। उसके पश्चात वर्ष 2019 में वेकोली मुख्यालय के महामंत्री का दायित्व सौंपा गया। इसी तरह अखिल भारतीय खदान मजदूर संघ में सहकोषाध्यक्ष और वेकोली संचालन समिति के वैकल्पिक सदस्य की ज़िम्मेदारी मिली। अपने समाज सेवी स्वभाव को बरकरार रखते हुए उन्होंने वेकोली मुख्यालय के सभी पदाधिकारी एवं कार्यकर्ताओं को साथ लेकर संगठन की रीति नीति को ध्यान में रखते हुए वर्ष दर वर्ष कामगार वर्ग के लिए उत्तम कार्य किया। महाराष्ट्र प्रदेश माथाड़ी ट्रांसपोर्ट और जनरल कामगार यूनियन महाराष्ट्र प्रदेश की ओर से Nagpur शहर और ग्रामीण में चल रहे कंपनी, फर्म दाल मिल, राइस मिल को जल्द से जल्द माथाड़ी कानून का पूरे पूर पालन करने के लिए अपर कामगार आयुक्त विभागीय कामगार कार्यालय Nagpur को निवेदन दिया गया। माथाड़ी कामगारों की संख्या मुंबई के बाद सबसे ज़्यादा Nagpur में ही है। बड़े पैमाने पर असंगठित माथाड़ी कामगार पर अन्याय हो रहा है क्योंकि कंपनी, फर्म, दाल मिल, राइस मिल माथाड़ी कानून का पालन नहीं कर रही है। माथाड़ी कामगार पर अन्याय हो रहा है। माथाड़ी दिन भर बड़े बड़े माल उतारने और चढ़ाने का काम करते हैं, लेकिन उन्हें उनका मोबदला कम मिलता है, जबकि कामगारों पर जैसा काम वैसा दाम तत्व पर कंपनी ने मोबदला देना चाहिए। कंपनी फर्म कामगारों के साथ आर्थिक धोखा कर रही है। कंपनी, फर्म, दाल मिल, राइस मिल कामगार अधिनियम का उल्लंघन कर रही है। कंपनी की कामगारों पर हो रहे अन्याय को गंभीरता से लेते हुए प्रदेश उपाध्यक्ष महाराष्ट्र प्रदेश माथाड़ी ट्रांसपोर्ट और जनरल कामगार यूनियन तथा अध्यक्ष भाजपा कामगार आघाड़ी Nagpur महानगर भास्कर पराते ने संबंधित अधिकारियों से बातचीत की। अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर सुमंत गुप्ता के आह्वान पर संस्था के राष्ट्रीय वरिष्ठ उपाध्यक्ष तथा प्रदेश अध्यक्ष महाराष्ट्र के रामकृष्णन गुप्ता ने पंद्रह दिनों का जबलपुर, सतना, कटनी, बांदा, फतेहपुर, कानपुर का दौरा कोरोना काल में जिन परिवारों ने अपना सदस्य को खो दिया, उनसे मिलकर उन्हें सांत्वना प्रदान की। उन्होंने कहा कि संकट के समय समाज बंधुओं ने मिलकर एक दूसरे का सहारा बनना चाहिए। उसके बाद 5 दिसंबर को मैनपुरी, उत्तर प्रदेश से प्रारंभ होने वाला जन जागरण अधिकार महारैली इसका समापन एक माह बाद लखनऊ में होगा। उसमें ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में समाज बंधु उपस्थित रहकर महारैली को सफल बनाने की अपील की है। अनेक जिलों के समाज बंधुओं ने मिलकर स्वागत की कड़ी में भाग लिया। कानपुर पहुँचने पर राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर सुमन गुप्ता ने पगड़ी तथा शॉल पहनाकर स्मृति चिन्ह तथा पुष्प देकर गर्मजोशी से सत्कार किया।
इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर संजय देवतले ने अपने जन्मदिन पर रक्तदान कर समाज को एक प्रेरणादायक संदेश दिया है। उल्लेखनीय है कि उन्होंने जीएस के ब्लड सेंटर जाकर रक्तदान किया एवं ये उनका 105वां रक्तदान था। उनके साथ उनके पुत्र ने भी रक्तदान किया। आशीर्वाद मेडिकल फाउंडेशन के अध्यक्ष doctor GS Khandelwal, doctor Ashish Khandelwal, कला मंच के संयोजक नरेंद्र सतीजा, डॉक्टर श्वेता खंडेलवाल आदि ने डॉक्टर देवतले को जन्मदिन की शुभकामनाएं दी एवं मानव सेवा को समर्पित रक्तदान हेतु उनका अभिनंदन किया। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के प्रदर्शनकारी कला विभाग एवं सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के भारतीय फिल्म प्रभाग के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित कार्यक्रम में बिरसा मुंडा के जीवन संघर्ष पर आधारित यशार्थ मंजुल, भगवान दास बशंकार, चंद्रशेखर नायर द्वारा निर्देशित बिरसा मुंडा भगोरिया और बस्तर रिदम ऑफ प्रोग्रेस फिल्मों का प्रदर्शन गालिब सभागार में किया गया। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती के उपलक्ष्य में विश्वविद्यालय में जनजातीय गौरव सप्ताह मनाया गया। इस कड़ी में फिल्मों के माध्यम से बिरसा मुंडा को याद किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने की। इस अवसर पर प्रतिकुलपति प्रोफेसर हनुमान प्रसाद शुक्ल और professor Chandrakant Ragit, professor Manoj Kumar, professor Awadhesh Kumar, professor Kripashankar Chaubey, doctor Om Prakash Bharti सहित अध्यापक, शोधार्थी एवं विद्यार्थी उपस्थित थे। कार्यक्रम के संयोजक प्रदर्शनकारी कला विभाग के सहायक प्रोफेसर डॉक्टर यशार्थ मंजुल एवं डॉक्टर सुरभि विप्लव थी। इससे पूर्व हबीब तनवीर सभागार में बिरसा मुंडा के जीवन पर आधारित ऋषिकेश सुलभ लिखित धरती आबा नाटक का नाट्यपथ श्रुति नाट्य प्रदर्शनकारी कला विभाग के छात्रों द्वारा किया गया। इस कार्यक्रम के संयोजक डॉक्टर सतीश पावड़े एवं विधु खरेदास थी। राज्य में तीन दलों की सरकार बार बार मुंबई सम्मेलन से भागकर Nagpur समझौते को तोड़ने की कोशिश कर रही है। ये विदर्भ के साथ बहुत बड़ा अन्याय है और उनकी विदर्भ विरोधी नीति के कारण सरकार बार बार Nagpur सहित विदर्भ के साथ अन्याय कर रही है। यह आरोप पूर्व Nagpur के विधायक कृष्णा खोपड़े ने लगाए हैं। एक बयान में उन्होंने कहा, जब से राज्य में तिगड़ी सरकार अस्तित्व में आई है, Nagpur में पहले अधिवेशन के अलावा कोई अधिवेशन नहीं हुआ है। इससे पहले सरकार ने मुंबई में Nagpur अधिवेशन को कोरोना के बहाने हाईजेक करने की कोशिश की थी। विदर्भ में जहां कई मुद्दे लंबित हैं, चाहे वह किसानों के मुद्दे हो, एसटी कर्मचारियों के मुद्दे हो, विकलांगता, आंगनवाड़ी, अपराध, युवाओं और महिलाओं के मुद्दे हो, ओबीसी आरक्षण, मराठा आरक्षण हो, इससे बचने के लिए सरकार ने लगातार काम किया है। विदर्भ वैधानिक विकास निगम का अस्तित्व खतरे में है, लेकिन सरकार की इस हरकत से तमाम सवाल जैसे के तैसे बने हुए हैं। ये सरकार लगातार सवालों से बचने की कोशिश कर रही है। विधायक खोपड़े ने कहा, जब कैबिनेट में मुंबई में Nagpur अधिवेशन आयोजित करने का निर्णय लिया गया, तब विदर्भ के कई मंत्री मौजूद थे।
नवोदय बिजनेस एसोसिएशन ने कन्वेंसिंग एजेंट एसोसिएशन के अध्यक्ष पद पर रामअवतार अग्रवाल, सचिव पद पर प्रदीप बियानी को फिर से चुने जाने पर नवोदय बिजनेस एसोसिएशन संस्थापक अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा ने उन्हें सम्मान से ऑफिस में आमंत्रित करके उनका सत्कार कराया। सभी ने हर्ष ध्वनि से स्वागत किया। अध्यक्ष रामअवतार अग्रवाल का सत्कार भाजपा के वरिष्ठ मार्गदर्शक कमलेश राठी ने और प्रदीप बियानी का सत्कार भाजपा मार्गदर्शक विलास त्रिवेदी ने किया। दोनों मान्यवरों का सत्कार शॉल, श्रीफल, गुलदस्ता देकर किया गया। सभी पदाधिकारियों ने तालियां बजाकर इनका अभिनंदन किया। आभार राजेश मुनियार ने माना। इस अवसर पर संस्थापक अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा, कमलेश राठी, विलास त्रिवेदी, अनिल जैन, बजरंग पराते, राजेश मुनियार, राजाराम दोनारकर, माधव एलानी, बलराम ककवानी, अलीम भाई, किशोर राठौड़, गोपाल मुल्तानी, ओम प्रकाश चावला, इकबाल आदि उपस्थित थे। सिंधु युवा शक्ति सामाजिक संस्था Nagpur व साधु वासवानी ट्रस्ट Nagpur द्वारा साधु वासवानी जयंती बड़ी धूमधाम से मनाई गई। इस अवसर पर संस्था के अध्यक्ष महेश बठेजा, राजेश धनवानी, हरीश मुलचंदानी, दिलीप धनवानी, घनश्याम लालवानी, राम दलवानी, मनोज मखीजा, कमलेश आहूजा, आवतराम चावला, ट्रस्ट के चंदू साहनी, तीरथ चौधरी, सुंदर गंगवानी, बंटी दुधानी, शोभा भागिया, चंदू गज सिघानी, महेश कंधारी, शंकर मनचंदा, नाग विदर्भ सेंट्रल सिंधी पंचायत के सुरेश जग्यासी उपस्थित थे। वक्ताओं ने साधु वासवानी की जीवनी पर प्रकाश डाला। Nagpur राजस्थानी सेन समाज नवयुवक मंडल की ओर से हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी कोविड के नियमों का पालन करते हुए माहेश्वरी भवन, रेशम ओली इतवारी Nagpur, दीपावली मिलन एवं आराध्य देव श्री सेन महाराज की अनुकंपा से छप्पन भोग एवं अन्नकूट भोजन का आयोजन किया गया है। वह सुंदरकांड और भजन में सभी समाज के लोगों ने भी लाभ लिया। ऑस्कर सांस्कृतिक संगीत कलावंत अकेडमी के त्रैमासिक सांस्कृतिक महोत्सव पंचम उपक्रम आइए मेहरबा में हिस्सा लेने वाले सभी गायकों ने बेहद मधुर हिंदी गीतों की प्रस्तुति देकर रसिकों का दिल जीत लिया। साई सभागार में आयोजित इस महिला विशेष कार्यक्रम को दर्शकों की खूब सराहना मिली। मिलन ग्रुप Nagpur महानगर पालिका के सहयोग से आयोजित इस कार्यक्रम में नंदिनी घाटाटे, डॉक्टर ममता खांडेकर, नंदा पाटिल, विजया येटे व अहिंसा तिरपुड़े मुख्य अतिथि थे। कामिनी बंसोड़, अर्चना दहीवले, अंजलि डबरासे, किरण दिडसे, नीलिमा गावंडे, अर्चना देशमुख, कामिनी भागवते, वैशाली गणवीर, पुष्पलता भोर, वैशाली चंदेल, रंजना कनौजिया, शीतल दहीकर, सीमा टवले इन गायकों ने प्रस्तुति दी। शो की शुरुआत किरण दिड़से ने फिजा भी है जवा जवा इस गीत के साथ की। कामिनी बंसोड़ ने चलो सजना, अर्चना दहीवले ने लग जा गले, नीलिमा गावंडे ने जरा होले होले, रंजना कनौजिया ने मैं तेरे इश्क में, वैशाली गणवीर ने आइए मेहरबा जैसे गीतों का प्रदर्शन किया। अन्य गायिकाओं ने तू क्या जाने, तूने ओ रंगीले, शीशा हो या दिल हो, ओ सजना जैसे एक से बढ़कर एक गीतों का प्रदर्शन कर रसिकाओं का दिल जीत लिया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि रही नंदिनी घटाटे ने पल भर में ये, अहिंसा तिरबुड़े ने क्या जानू साजन और संगीता बनाइत ने दिल तो है दिल जैसे गीतों को एक अलग ऊंचाई पर पहुंचाया।
महाराष्ट्र की चिर परिचित समाज सेविका डॉक्टर कविता परिहार को उत्कृष्ट समाज कार्य के लिए अमृत महोत्सव नेपाल लुम्बिनी में सम्मानित किया जाएगा। पर्यावरण के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाली सामाजिक कार्यकर्ताओं को पीपल, नीम, तुलसी अभियान नेपाल की संस्था green youth of Lumbini Nepal और कमला जलाधर संरक्षण अभियान जनकपुर नेपाल एवं दीदीजी फाउंडेशन के संयुक्त प्रयास से नेपाल में अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण योद्धा सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। सम्मान भारत के विभिन्न राज्यों और नेपाल भूटान के द्वारा संयुक्त रूप से चयनित सामाजिक कार्यकर्ताओं को पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में विशेष कार्य करने हेतु प्रदान किया जाएगा। ये सम्मान समारोह 27-28 नवंबर को नेपाल लुम्बिनी शहर में आयोजित किया जा रहा है। डॉक्टर कविता परिहार संस्थापक अध्यक्ष उत्कर्ष बहुउद्देशीय संस्था Nagpur महाराष्ट्र की पहली सामाजिक कार्यकर्ता होगी, जिन्हें पर्यावरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया जाएगा। कविता लंबे अरसे से पर्यावरण के क्षेत्र में सराहनीय कार्य कर रही है। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल एनडीएस ने गुरुवार को आठ प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई की और पचानवे हजार रुपए का जुर्माना वसूला। टीम ने 45 प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरीक्षण किया। उन्होंने मनपा के टीकाकरण अभियान के संबंध में नियमों की जानकारी देते हुए नागरिकों से कहा कि टीकाकरण कराने वालों को ही प्रवेश दिया जाएगा, अन्यथा वे कार्रवाई के भागी होंगे। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देश के अनुसार तथा उपद्रव खोजी दल के प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में जोन सर्च टीमों द्वारा ये अभियान चलाया गया। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने गुरुवार को बगैर मास्क के घूमने वाले 22 गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और उनमें से प्रत्येक से पाँच सौ रुपए के अनुसार ग्यारह हजार रुपए का जुर्माना वसूला। पिछले कुछ महीनों में मनपा की टीमों ने लगभग बयालीस हजार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की गई और अब तक एक करोड़ बयासी लाख रुपए से अधिक राशि का जुर्माना वसूला गया है। शहर में मामले कम हुए हैं, लेकिन कोरोना वायरस से संक्रमण का खतरा अब तक टला नहीं है। अब भी अनेक जगहों पर नागरिक सामाजिक दूरी के नियमों की धज्जियां उड़ाते नजर आ रहे हैं।
शहरी हिस्सों में बगैर मास्क के नागरिक खुलेआम बाजारों जैसी जगहों पर घूमते हुए नजर आ रहे हैं, जो खतरनाक साबित हो सकती है। इसके चलते उपद्रव खोजी दल द्वारा इस प्रकार के गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। ऐसी हरकतों से वे खुद के तथा खुद के परिजनों के स्वास्थ्य के साथ समाज और शहर के लोगों के स्वास्थ्य को भी खतरे में डाल रहे हैं। गुरुवार को मनपा के उपद्रव खोजी दल ने धरमपेठ जोन के अंतर्गत तीन, नेहरू नगर जोन के अंतर्गत तीन, गांधीबाग जोन के अंतर्गत चार, सतरंजीपुरा जोन के अंतर्गत एक, आशीनगर जोन के अंतर्गत पांच और मंगलवारी जोन के अंतर्गत छह नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की। चक्रधर नगर वॉलीबॉल मैदान में युवा व वरिष्ठ खिलाड़ियों का वॉलीबॉल स्पर्धा का शुभारंभ हुआ है। इस प्रतियोगिता में कुल छह टीमों ने हिस्सा लिया है। इन टीमों में Aedes warriors, tiger titans, Mahi Spartans, fire fighter, Kesari warriors और एवेंजर्स रॉक्स इनका समावेश है। स्पर्धा का उद्घाटन Nitin Samarth national volleyball player द्वारा किया गया। यहाँ प्रतियोगिता राउंड रॉबिन पद्धति से खेली जाएगी। स्पर्धा की फाइनल टीमें आईपीएल प्रतियोगिता अनुसार क्वालिफायर एक, एलिमिनेटर क्वालिफायर दो इस नियम से शनिवार 27 नवंबर को खेली जाएगी। स्पर्धा का फाइनल मैच रविवार को खेला जाएगा। इस प्रतियोगिता का आयोजन कल्याणेश्वर वॉलीबॉल प्रीमियर लीग द्वारा प्रशांत खंगार, नरेंद्र कोरडे, शिवेंद्र तिवारी, पंकज कुरहाड़े, पवन देशमुख, रोशन पौडवाल, अजय मोहिते, प्रवीण इंगले, महेश अवजेकर, किशोर शनिवारे, उदय अग्रवाल, विजय कोरके, शेखर ठेकले, सुबोध अतकरे, शिवाराव, मंगेश अवजेकर, ईशान महिंद्रा, सचिन माने आदि द्वारा किया गया।
तो NAGPUR HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।